हेलो स्टूडेंट्स, real analysis के थर्ड लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग Set Theory का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है union of two sets. ठीक है, कैसे दो सेट्स का यूनियन निकाला जाता है ये हम लोग आज की वीडियो में सीखेंगे और उससे रिलेटेड कई और इम्पॉर्टेंट चीज़ों को भी जानेंगे डिटेल में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम लोग दो सेट्स का यूनियन कैसे निकालते हैं ये हम लोग सीखेंगे। ठीक है, तो पहले मैं एग्जांपल बताऊंगा तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। सपोज़ करिए आपके पास एक सेट है, एग्जांपल के तौर पे मैं ले रहा हूँ A equals to one two three four और मैं एक सेट बी ले रहा हूँ जिसमें एलिमेंट्स हैं थ्री फोर ए बी और फाइव। ठीक है, तो ये दो सेट्स हैं, ओके, और इन दोनों सेट्स का हमें यूनियन निकालना है। तो हम लोग लिखेंगे ए यूनियन बी। ठीक है, इस सिंबल से डिनोट होता है कि हम लोग यूनियन निकालने जा रहे हैं। इस सिंबल से पता चल रहा है कि हम लोग यूनियन निकालने जा रहे हैं। तो कैसे निकालेंगे हम लोग, क्या करेंगे, पहले ए के जितने एलिमेंट्स हैं उनको लिख देंगे, यानी वन टू थ्री फोर लिख देंगे, तो वन टू थ्री फोर। ठीक है, फिर बी के भी एलिमेंट्स को लिख देंगे थ्री फोर ए बी और फाइव, लेकिन ये थ्री फोर ऑलरेडी लिख चुके हैं तो इसलिए ये थ्री फोर नहीं लिखेंगे, सिर्फ ए बी फाइव लिखेंगे। ठीक है, यहाँ पे जाएगा ए बी फाइव, ये हो जाएगा ए यूनियन बी। मतलब ए यूनियन बी और कुछ नहीं, ए और बी को एक साथ लेकर एक सेट बना दें तो वही ए यूनियन बी होता है। मतलब ए के हर एक एलिमेंट को डाल दें और बी के भी हर एक एलिमेंट को डाल दें तो जो नया सेट बनेगा उसी को हम लोग ए यूनियन बी कहेंगे। ठीक है, तो इसका रोस्टर फॉर्म क्या होता है, सॉरी सेट बिल्डर फॉर्म बता दे रहा हूँ मैं आपको। अगर ए यूनियन बी है तो इसका सेट बिल्डर फॉर्म होता है those x for which x belongs to A और एक्स बिलोंग्स टू बी। ठीक है, मतलब हमें ऐसे एक्स चाहिए, ऐसे एलिमेंट्स चाहिए जो एक्स ए के अंदर हों या फिर बी के अंदर हों। हमें ऐसे एक्स चाहिए जो या तो ए के अंदर हों या फिर बी के अंदर हों। ठीक है, और इसका Venn डायग्राम कैसे बनेगा, बहुत ही ईजी है Venn डायग्राम बनाना। सपोज करिए ये एक सेट ए है और ये एक सेट बी है। ठीक, इसका नाम मैं रख दे रहा हूँ ए, इसका नाम रख दे रहा हूँ बी। तो ए यूनियन बी जो है वो इस रीजन को हम लोग कहते हैं, जिस रीजन को मैं ग्रीन कलर से शेड कर रहा हूँ। ठीक है, इस रीजन को हम लोग ए यूनियन बी कहते हैं। ए यूनियन बी मतलब ए और बी को मिला दीजिए तो जो एरिया मिलेगा हमें उसी को ही हम लोग ए यूनियन बी कहेंगे। तो ये इसका Venn डायग्राम है। ठीक है, अब एक नोट मैं आपको दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट नोट है। ठीक है, यहाँ पे जो ए है वो एक्चुअली सबसेट होता है ए यूनियन बी का, बी भी जो है वो सबसेट होता है ए यूनियन बी का। ठीक, ए जो है वो हमेशा ए यूनियन बी का सबसेट होगा, बी जो है वो हमेशा ए यूनियन बी का सबसेट होगा। ठीक है, इसको मैं प्रूफ नहीं कराऊंगा, बहुत ईजी है, आप चाहें तो कर सकते हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में सबसेट्स के बारे में बताया था, तो आप चाहें कर सकते हैं। चलिए करा भी दे रहा हूँ, क्या दिक्कत है। तो कैसे प्रूफ करते थे कि ये वाला जो सेट है इसका सबसेट है? अगर आपने सेकेंड लेक्चर देखा तो आपको पता होगा। हम लोग क्या करते थे ना, इस वाले सेट से एक एलिमेंट ले लेते थे। तो मान ले रहा हूँ कि x जो है वो ए के अंदर है, x belongs to A। मैंने मान लिया इस वाले सेट से एक एलिमेंट x है, तो मैंने लिखा x belongs to A। अब मैं समहाउ ये प्रूफ कर दूं कि जो x है वो इसके अंदर भी है, तो फिर a जो है वो A union B का सबसेट हो जाएगा। ये बात मैंने आपको सेकंड लेक्चर में बताई थी। तो अगर x A के अंदर है तो जाहिर सी बात है x A union B के भी अंदर होगा, क्योंकि A union B का डेफिनेशन क्या होता है? A union B मतलब होता है A और B के सभी एलिमेंट्स को मिला के लिख लेना। तो जब x A के अंदर है और A union B को निकालेंगे, जब A union B जब आप निकालेंगे तो A के हर एक एलिमेंट को A union B के अंदर रखेंगे कि नहीं रखेंगे? तो x जो है वो A के अंदर है, तो इसलिए x A union B के अंदर भी हो जाएगा, है ना। आप ही सोचिए, बहुत ईजी है सोच पाना। सपोज़ करिए A है, ठीक, और सपोज़ करिए ये B है। अभी आपने कहा कि x जो है वो A के अंदर है, तो ऑब्वियस सी बात है ये रहा A और उसके अंदर x है, तो क्लियरली दिख रहा है ना कि x A union B के भी अंदर है। ये जो रेड कलर से है वही तो A union B है, और उस A union B के अंदर x नहीं है क्या? बिल्कुल है। तो वही तो मैंने लिखा है x belongs to A union B, ठीक। और जब इतना लिख दिया मैंने, मतलब मैंने क्या किया, मैंने दिखा दिया कि यहाँ के हर एक एलिमेंट A union B के अंदर है, यहाँ के हर एक एलिमेंट A union B के अंदर है, इसलिए A जो है वो A union B का सबसेट होगा, ठीक है। तो this will imply A is a subset of A union B. Subset तब कहते थे जब यहाँ के हर एक एलिमेंट A union B के अंदर हो, ठीक है, समझ आ रही है। उसी तरह आप चाहें तो B subset of A union B ये भी प्रूव कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, B से एक एलिमेंट ले लेंगे। अब ये जो x है वो B के अंदर है, तो x A union B के भी अंदर होगा, जाहिर सी बात है। A union B में तो A और B दोनों के एलिमेंट्स आएंगे, तो अगर A और B दोनों के एलिमेंट्स आएंगे तो x अगर B में है तो x A union B में भी होगा, और अगर x A union B में है इसका मतलब B जो है वो A union B का सबसेट है, क्योंकि मैंने क्या प्रूफ कर दिया कि कोई भी एक आर्बिट्रेरी एलिमेंट B का वो A union B के भी अंदर है, मतलब यहाँ के जितने एलिमेंट्स हैं वो A union B के अंदर हैं, इसलिए B जो है वो A का सबसेट होगा, सिंपल है ना। और प्रॉपर्टी बता दूं, एक प्रॉपर्टी है कि अगर आप फाई यूनियन ए करेंगे, मतलब एम्प्टी सेट का यूनियन निकालेंगे ए के साथ, ये ए ही आता है, ठीक है। हालांकि इसको मैं बाद में भी डिस्कस करूंगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें हमें जाननी थी union of two sets में, ठीक है। अ, अगर आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई हैं तो अच्छी बात है। मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, होमवर्क ज़रूर करिएगा। होमवर्क है, एच डब्ल्यू है, Find find A union B union C. A equals to one two three, B equals to three four five और C equals to four five. ठीक है, आपको A union B union C निकालना है। तो आपको मैं हिंट दे दे रहा हूँ, पहले बी यूनियन सी निकालिएगा, मतलब इस बी और सी का यूनियन कर लीजिएगा तो एक नया सेट आएगा, उसका यूनियन ए के साथ निकाल लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जाके बताना है। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग इंटरसेक्शन के बारे में जानेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।